हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ और इन्रान खान ना एहली केस के फैसले पर तन्तीब कहा इंसाफ के दो तराजू नहीं चलेंगे ये सौदा पाकिस्तान में नहीं बिकेगा मेरी ख्याली तन्खा को असासा मान लिया और इन्रान खान ने अपने कारोबार का इतराफ किया तो बेंच खुद इन्रान खान का वकील बन गया उनके लिए कुछ और मेरे लिए कुछ ऐसा इंसाव अब पाकिस्तान में नहीं चलेगा मुल्क गीर इहतजाज का एलान आपके खिलाफ फैसला हो जाए तो फिर ये गालिया मत निका लिए कि बाबा किसी डिजाइन का किसी प्लैन का किसी बड़े अमल का हिसा बन चुका है नहीं बना ये बाबा नहीं बनेगा ये बाबा जुडिशरी सबका बाबा है और ये बाबा किसी प्लैन का हिस्सा बना ना बनेगा अपने खिलाफ फैसले आने पर गालिया ना दें चीफ जस्टिस साकिब निसार का किसी भी दबाव में आने से इंकार कहा नवाज शरीफ इमरान खान और जांगीर तरीन के चक्कर में फस गए अदलिया के कांदों पर बहुत बोज है अल्ला ना करे सिस्टम ही बैट जाए माई लॉर्ड क्या आपका बाबा वाटसेप कॉल्स भी किया करता था चीफ जस्टिस साकिब निसार की तकरीर के बाद मरियम नावास का सवाल कहा इंसाफ खुद बोलता है उसे किसी तश्रीफ, तफसीर, तकरीर या इजाफी नोट की जरूरत नहीं होती बयाना अपसादूं की कैफियत पैदा कर रहे हैं नून लीग के सीनियर रहनुमा चौदरे निसार ने हुकमरा जमात को जांगीर तरीन तरीक इनसाफ के जरनल सेक्रेटरी के ओहदे से मुस्ताफी ना एहली केस में नदर्सानी दर्खास्त के फैसले तक पार्टी औहदा खाली रहेगा तहरीक इनसाफ की को कमेटी का फैसला कौम सोगबार हर आँख अश्कबार बिकरी कौम को अपने खून से समेटने वालों हम तुमें नहीं भूले साने है एपिएस की तीसरी बर्सी पर खुसूसी ट्रांस्मिशन के जरीए शोहदा को आज न्यूस का सलाँ साने है आपिएस के शोहदा के शोहदा की याद में मुल्क भर में दवाया तकारीब शमे रोशन आपिएस के शोहदा को फरामोश नहीं कर सकते पुर्बानियं राइगा नहीं गई भारती जासूस कुल्भूशन की वालदा और बीवी के वीजों की दर्खास आ गई इजासत मिल गई तो जल्द खुद भी पाकिस्तान आएंगी 25 दिसंबर को मुलाकात का इमकान पाकिस्तान पहले ही भारती जासूस को एहल खाना से मिलवाने की पेशकश कर चुका है मखुजा कश्मीर में भारत के इंसानियत सोज मजालिम पर वजीर खारजा के मुझमत आलमी वरादरी से नोटिस लेने का मुतालमा किराची में बेहन के हातों बेहन के कतल का मुआमला अलवीना और उसके मंगेतर ने अदालत में भी अलीना के कतल का इतराफ कर लिया मुल्जमा ने वालदा के पाउँ पकड़ कर माफी मांग लिया मुल्तान के वुकला डिस्ट्रिक पोर्ट की जुडिशल कम्टेक्स मुन्तखली पर तैयार नहीं तोर फोर्ट से शुरू होने वाला ऐहतजाज धरने में बदल गया कचेहरी चौक पर तीसरे रोज़ भी ऐहतजाज की गुंच मुतालबाद के हक में नार बाजी मुदा अगास करेंगे नवाज शरीफ की अदलिया पर तनकीद से लंदन से पाकिस्तान के लिए रवानगी के मौक्ट पर इमराण खान ना एहली केस के फैसले से नाखुश साबिछ वजीर आजम नवाज शरीफ एक बार फिर अदलिया पर बरस पड़े है कहते हैं इनसाफ के दो तराजू नहीं चलेंगे ये सादा पाकिस्तान में नहीं बिकेगा इसके खिलाफ भरपूर तहरीक चलाएंगे जो फैसला कल आया वो खुद अपने मूँ से बोल रहा है मेरी ख्याली तंखा को असासा मान लिया और इमरान खान ने अपने कारोबार का इतराफ किया तो बेंच इमरान खान की सफाई दे रहा है बेंच खुद इमरान खान का वकील बन गया हर बेंच अपना नजरिया जरूरत लाता है इसके लिए कुछ और मेरे लिए कुछ अब नजरिया जरूरत के खात्मे का वक्त आने वाला है और फैसला सुना दिया हकामे पर और जब इमरान खान के खिलाफ हमने जो प्रटिशन की है तो बेंच जो है उसी का वकील बन गया वहां पर मैं आधशाओं की जिए मखान विव में जो फर् फरक हैवाग यह सौधा नहीं बिकराएगा पाकिस्तान में मैं यह बतां चाहता हूँ यह साौदा नहीं बिकेगा एक शक्स के खलाफ एकामे पे निकाल दिया जाता है और वो शक्स जो तस्लीम कर रहा है इतराफ कर रहा है उसको छोड़ दिया जाता है पहले ही कह दिया था उस वक्त भी आज से को मेरे खाल है कि दो तीन अफ़ते पहले की बात है कि इमरान खान और जांगीर तरीन के मुकदमों में नवाज श्रीफ को ही रिस्क वालिफाई दोबारा किया जाएगा और हूब हूँ वही हुआ है ये अपना इस तरह का जो इनसाफ है कि इनके लिए कुछ और मेरे लिए कुछ ये नहीं चलेगा पाकिस्तान में और हम इसके खलाफ भरपूर तरीक चलाएंगे मुलके अंदर और यह जो नजरीया जो शुरू हुआ है पिछले पुछास साथ साल पहले से अब उसका अन्जाम इन्शाला उसका आब आने वाला है अपना जो है बो लेजिटिमाइज करें डिक्टेटरों की हकूमतों को आप और आप अपना जो है वो ऐसे हुकमरानों को जो मार्शला डिक्टेटर उनको आप कहें ने जी आएन ये है इसकी ऐसी तैसी फेरें जो चाहें आप इसमें मेंडमन करें जो इक्तियार खुद जज़ों के पास नहीं होता वो किसी डिक्टेटर को कैसे दे सकते हैं नाजरीन नवाज शरीफ के लहजे की तलखी अपनी जगा लेकिन चीफ जस्टेस ऑफ पाकिस्तान अदलिया मुखालिफ तबसरों पर बरहम नजर आ रहे हैं जस्टेस साकिब निसार ने जुडिशरी को सबका बाबा करार दे दिया कहा कि बाबा किसी प्लैन का हिस्सा है ना बनेगा फैसले जमीर और कानून के मताबिख होते हैं फैसला खिलाफ आ जाए तो गालिया ना दी जाएं जमूरियत आइन से है आइन नहीं रहेगा तो खुदाना खास्ता ये मुल्क भी नहीं रहेगा एसा कोई पैस्ता नहीं हुआ जो अदिलिया को डिक्टेट करे जुडिश्री सबका बाबा है किसी प्लान का हिस्सा नहीं जीफ जस्सिस आफ पाकिस्तान का दो टोक पेगाम लोहौर में तकरीब से खिताब में चीफ जस्टिस मियास साकिम निसार फट पड़े कहा अदलिया पर कोई दबाव नहीं, फैसले जमीर और कानून के मताबिक होते हैं एवरी जाजिस इंडिपेंडेंट टेकिंग इस ओन डिसियन चीफ जस्टिस बोले, अदालती फैसलों पर तफसरे करने वाले एहतियात करें जिन्होंने फैसला पढ़ा तक नहीं होता, वो भी तफसरे शुरू कर देते हैं ये जो लोग मुबसरीन तफसरा करने वाले दोस्त, जिन्होंने जज़्जमेर पढ़ी नहीं होती हलात पता नहीं होते और वो एक ऐसा किसा वियान कर देते हैं जो कि सब हम सुनते हैं ये देखते हैं तो हमें भी हैरत होती कि ये तो वागए इस तरह से नहीं हुआ चिफ जसिस साकिम निसार ने मजीद कहा कि कानून के मताबिक फैसला करना जजजस की जिम्मेदारी होती है जजस जानबदार होते तो हुदेबिया का वो फैसला कभी ना आता जो आया है जसिस साकिम निसार का कहना था कि कानून में अगर कहीं गलती हो तो निशान नहीं करना जजज की जिम्मेदारी है हमने अदलिया को अंदरूनी तोर पर आज़ाद कर दिया है जजजस आजादाना तोर पर काम कर रहे है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने लहोर में तक्रीब से खिताब किया और ये कहा कि अदलिया में इसलाहात के लिए बहुत कुछ करना था लेकिन वो नवाज शरीफ इमरान खान और जाहंगीर तरीन के चक्कर में ही फंसे रहे लेकिन वक्त जाया नहीं किया सिस्टम की बहतरी के लिए जितो जहुद जारी रखेंगे जिस मुहबत से जिस दर्स से शासाब ये किया है मैं समय तो आप मुझे पर बाजी लेगे आपके वो काम कर दिया जो मुझे पहले दिन आपके करना चाहिए था आपको बताएं चीफ जिस्टिस के बयान पर मर्यम नवाज ने रद्दे अबल देना अपना फर्ज समझा और कहा कि माई लॉट क्या आपका बाबा वाटसेप कॉल्स भी किया करता था इनसाफ खुद बोलता है उसे किसी तशरी तक्रीर या इजाफी नोट की जरूरत नहीं होती पैसले करनून की बन्याद पर दे जाते हैं पिर ना उनकी तुछी की जुड़ोग पड़ती है और ना ने इताखी नोट से लिए नुट पड़ती है साबिक टॉनि जॉर्नल इर्वान गादर कहते हैं जजिस नहीं उनके फैसले बोलते हैं सियासी मौामलात में जजों की दिर्जस्पी, कोड अफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी है ववाद चौधरी बोले ये अदालती फैसला बैलंसिंग एक्ट है फैसल सब्सबारी ने जुडिशल काउंसल के मौसर किरदार पर जोर दिया आज नियूस के प्रोग्राम रूबरू में हुई गुफटगू आप भी सुनी और उनके इहतराम के लिए किसी को मतालबा नहीं करना पड़े जहांगीर तरीन ने सुप्रीम कोड के फैसले के खिलाफ नजरसानी अपील दायर करने का फैसला कर लिया तहरीक इनसाफ ने भी जहांगीर तरीन के इस्तेफ़े की मनजूरी मौख खर कर दी जहांगीर तरीन पार्टी ओधे पर काम करते रहेंगे तहरीक इनसाफ ने फैसला कर लिया बनी गाला में इमरान खान की ज़रे सदारत कोर गुरूप की एहम बैटक हुई मुस्ताफी सेक्रेटी जनरल जहांगीर तरीन ने इजलास में शर्कत नहीं की इजलास में सुप्रेम कोर्ट के फैसले के बाद की सुरतहाल पर गौर किया गया कोर गुरूप ने सेक्रेटी जनरल जहांगीर तरीन के स्टीफे की मनजूरी मौकर कर दी इस जिमन में हत्मी फैसला सुप्रेम कोर्ट में नजरे सानी अपील के बाद किया जाएगा जराइका कहना है कि जहांगीर तरीन सुप्रिम कोट के फैसले के खिलाफ नजरे सानी अपील दायर करेंगे जिसके फैसले की रोशनी में ही उनको पार्टी ओधे से अलग करने या ना करने का हत्मी फैसला किया जाएगा आगे बरतें आपको बताएं कोहाट में जलसे से खिताब में वजीर आजम शाहित फाकान अबासी का कहना था मुस्लिम लीग नून गालम गलोज की नहीं शराफत की सियासत पर यकीन रखती है मुखालफीन अवाम की खिदमत करके इंतखाबी मैदान में आएं जलाई 2018 में मुस्लिम लीग नून कारकरदगी की बुनियाद पर खड़ी होगी कुछ लोग फाटा पर सियासत करना चाहते हैं फाटा का मौामला भी नून लीग ही तकमील को पहुँचाएगी हमने कभी गाली की सियासत नहीं की मुस्लिम नून के जल्सें से कभी किसी को गाली नहीं दी गई कभी किसी की बुराही नहीं की गई हमारी वो सियासत नहीं है हमारी शराफत की सियासत है 15 जोई 2018 में तो फैस्ला अवाम में करना है मुसलमी ग्दून अपनी कारकरतिगी ऒर इजा भिला क्षटी ऑगी बड़े बड़े गलसे होते है, फाटा की बात की जाती है फाटा की पांस्दान का इस्सा होना चाहिए, ये काम किसने शुरू किया, मुसलमी ग्दून नीग वर इसको मकमल करेंगी अब आपको बताएं रहनुमा पीवल्स पार्टी एतजाज एहसन कहते हैं अदालत की जानब से हुदैबिया मिल केस में नवाज शरीफ के खिलाफ इसाखडार के इकबाली बयान के बावजूद कोई इकदाम ना होना ताज्जब की बात है इंतख़ाबात वक्त पर होते देख रहा हूं एक्षन करीब आते ही इत्तिहाद बनना नई बात बात नहीं मिया नवाज शरीफ के समदी और फाइनाइनस मिनिस्टर अब भी वो फाइनाइनस मिनिस्टर है उनका इकबाली बयान है उसको कहा लेके जाएंगा अगर ये अदालत कहना शुरू कर दे कि आप कोई सुप्रीम कोट के जज का फैसला हमारे आगे पेश इनी उसका दिकर ही नहीं कर सकते तो इसका मतलब है कि जजों में कोई टेंशन है और फैसले उस टेंशन की बुनियाद सुप्रीम कोट में कोई अंदर बदाहर तकसीम हो ग किसी को अच्छमबा नहीं होना चाहिए नाज़ीन सियासी महौल तो गरम हो रहा है लेकिन मुल्क भर में सर्दी का बसे रहा है पहाडों पर बर्फबारी के बार ठंड खून जमा रही है मजीद आहवाल जानी इस रिपोर्ट में मुल्क भर में सर्दी के डेरे, कराची ता खैबर, गिलगित ता गवादर, मौसम कूल ही कूल है यख बस्ता सर्द हवाउने कराची वालों को तो नानी याद दिला दी है जिसे देखो काप ता फिर रहा है दूसरे शेरों का हाल भी कुछ मुछलिफ नहीं लेकिन दरजह हरारत मुसलसल शरारत पर आमादा है और गिरता ही जा रहा है पहारी इलाकों में बर्वारी भी खूब असर दिखा रही है कुईटा, कलात और कलाम में तो पारा मन्फी आठ तक गिर चुका है और मौसम मजीद सर्द होने की पेजगोई भी कर दी गई और अब जिकर अनुखे सी एंजी स्टेशन का लहोर में FIA और सुई नाधरन गैस पाइपलाइन कमपनी ने मुश्तरका कारवाई करके घर में चलने वाला सी एंजी स्टेशन सील कर दिया चोरी की गैस भरकर जेबे भरने वाले बेनकाब लहोर में घर में बनाया गया सी एंजी स्टेशन पकड़ा गया ना लंबी कतार और ना घंटो इंतजार गुल्चन रावी में मुल्जमान ने गैस की में पाइपलाइन से गैस चुराई और किराय के मकान को सी एंजी स्टेशन में बदल दिया पाइपलाइब कर स्टेशन पक्राईब कर दो हमाई टेशन फावी इडिया